हेलो दोस्तों, आज हम जो Short film देखने वाले हैं वो इंडिया को ऑस्कर दिलाने का दम रखती है, तो लाइक सब्सक्राइब कर दो। Let's begin. Short film में हम एक तमिल आदमी को देखते हैं जिसका नाम कार्टूनायकन है और इसी के साथ हम तमिलनाडु के बेहद खूबसूरत जंगल देखते हैं। अब हम फिर से कार्टूनायकन को देखते हैं जो अपने पालतू हाथी को नहलाने एक नदी पर ले जाता है, जहां वो दोनों खूब मस्ती करते हैं। अब हम उसकी पत्नी को भी देखते हैं जिसका नाम वैली है। अब कहानी फ्लैशबैक में जाती है जहां हम एक हाथी के बच्चे को देखते हैं जो काफी बुरी हालत में था। उसकी पूंछ कुत्तों ने काट खाई थी और उसकी मां की मौत करंट लगने से हुई थी। साथ ही अकाल पड़ा होने से उसे खाना पानी भी बहुत मुश्किल से मिलता है। जब गांव वाले उसे इस हालत में देखते हैं तो वो काफी कोशिश करते हैं उसे अपने झुंड से मिलवाने की, पर उन्हें सफलता नहीं मिलती। इसलिए इस बच्चे को पालने की जिम्मेदारी कार्टूनायकन और वैली को मिलती है। इस वक्त दोनों पति पत्नी नहीं थे, वो दोनों उस हाथी के बच्चे जिसका नाम रघु है उसके केयर टेकर थे। अब धीरे धीरे समय बीतता है और रघु की हालत में भी सुधार आने लगता है। अब वो पूरी तरह ठीक हो गया है। साथ ही वो तीनों एक परिवार बन गए हैं। अब वैली बताती है कि उसके पहले पति की मौत एक टाइगर के हमले की वजह से हुई थी, जिससे उसे टाइगर से काफी डर लगता है। साथ ही अब कार्टूनायकन और वैली में भी नजदीकियां बढ़ने लगी है। अब थोड़े दिन बाद इन्हें एक और अम्मू नाम के 5 महीने के बच्चे को सौंपा जाता है देखरेख के लिए। अब धीरे धीरे समय पसार होता है और वो दोनों शादी करके एक हो जाते हैं। उन दोनों की जिंदगी ऐसे खुशहाली से कट रही थी कि एक दिन उन्हें पता चलता है कि सरकारी ऑफिसर रघु को अब अपनी कस्टडी में लेने वाले हैं, जिसे सुनकर वो दोनों काफी मायूस हो जाते हैं। अब वो दिन भी आ जाता है जब रघु उन सबको छोड़कर जाने लगता है। ये देखकर कार्टूनायकन की आंख में आंसू आ जाते हैं। वैली भी काफी दुखी थी और अम्मू तो जैसे अपने भाई से बिछड़ रहा था, वो रघु के जाने से काफी दुखी थी। अम्मू ने खाना पीना भी छोड़ दिया था, पर अब उन्हें रघु को भुलाकर आगे बढ़ना होगा। अब वो दोनों अम्मू का ख्याल रखना शुरू कर देते हैं, पर उसकी कमी उन तीनों को हमेशा रहेगी। तो आपको ये फिल्म कैसी लगी कमेंट करना भूलना मत।